जय भैरव बाबा की जय माँ दुर्गे। मेरे प्रिय दर्शकों, नवरात्रि के दूसरे दिन माँ के देवता स्वरूप माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना पूरी विधि विधान से आपको करनी चाहिए। माँ ब्रह्मचारिणी की जो पूजा से लाभ है, माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा करने से व्यक्ति को अपने कार्य में सदैव विजय की प्राप्ति होती है। माता की भक्ति से व्यक्ति में तप की शक्ति, त्याग, सदाचार, संयम और वैराग्य जैसे गुणों की भी वृद्धि होती है। माँ ब्रह्मचारिणी दुष्टों को सन्मार्ग दिखाने वाली मानी जाती है। इस दिन साधक कुंडलिनी शक्ति को जागृत करने के लिए अपनी साधना भी करते हैं, जिससे उनका जीवन सफल हो सके और अपने सामने आने वाली किसी भी प्रकार की बाधा का सामना वो आराम से कर सके, आसानी से कर सके। देवी ब्रह्मचारिणी की उपासना से जीवन की अनेक समस्याएं, ये परेशानियों का नाश होता है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना पूजा विधि के बारे में आपको कैसे करनी है। इस दिन आप सुबह जल्दी उठकर स्नान कर ले, पूजा के स्थान पर आप गंगा जल डालकर उसकी अच्छी तरह आप शुद्धि कर ले। घर के मंदिर में आप दीप प्रज्वलित करें, दीपक जलाए, माँ दुर्गा को गंगा जल से अभिषेक कराए। उसके बाद आप माँ को अक्ष और सिंदूर जरूर अर्पित करें। देवी माँ ब्रह्मचारिणी को गुड़ और कमल का फूल बेहद पसंद है, इसलिए आपको गुड़हल और कमल का फूल माँ ब्रह्मचारिणी को जरूर चढ़ाएं। धूप और दीपक जलाकर दुर्गा चालीसा का आप पाठ जरूर करें, फिर माँ की आप आरती करें। माँ ब्रह्मचारिणी को जो प्रिय व्यंजन है वो है माँ को चीनी और मिश्री काफी पसंद है, इसलिए माँ को भोग में चीनी और मिश्री और पंचामृत का भोग आप जरूर लगाएं। माँ ब्रह्मचारिणी को दूध और दूध से बने व्यंजन अति प्रिय होते हैं। इस भोग से देवी ब्रह्मचारिणी अति शीघ्र प्रसन्न हो जाती है। इन्हीं चीजों का दान करने से आपकी लंबी आयु का सौभाग्य भी पाया जा सकता है। माँ ब्रह्मचारिणी का जो मंत्र है, इस मंत्र को आपको जरूर पढ़ना है। या देवी सर्वभूतेषु माँ ब्रह्मचारिणी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। प्रिय दर्शकों, अगले वीडियो में हम बात करेंगे माँ चंद्रघंटा की। एक उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुने। प्रत्येक गुरुवार के दिन विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी की आप जरूर पूजा करें। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी संपन्नता के प्रतीक है। संभव हो तो बृहस्पति की व्रत की कथा भी आप जरूर पढ़ें। इससे दाम्पत्य जीवन आपका जो है सुखमय होता है और सुख समृद्धि आपके परिवार में बनी रहती है। तो प्रिय दर्शकों, अगली वीडियो में हम कुछ विशेष लेकर आने वाले हैं, इसलिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली वीडियो भी आप देख पाए। तो आज के लिए बस इतना ही। जय भैरव बाबा की जय माँ दुर्गे।